जैन फ्रेंड्स, कल चल I hope कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम class 12th Hindi grammar की बात करें प्यारे प्यारे बच्चों, यानी व्याकरण की बात करें तो प्यारे बच्चों उसमें आप सबका एक अलंकार टॉपिक से दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें दोस्तों आप सबको क्या होता है, करना होता है। अलंकार दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों जितने भी अलंकार हैं हम आज की इस वीडियो में दोस्तों लाए हैं, जो दोस्तों प्रीवियस हर वर्ष दोस्तों पेपर में इससे बाहर तो नहीं पूछा गया, अभी तक तो नहीं पूछा गया है प्यारे बच्चों, आगे की हम बात नहीं करेंगे। अब आप सब तो ये बिल्कुल कॉमन सी बात है, समझ सकते हो कि दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है मैं वही लेकर आया हूं, जो हर साल पूछा जाता है वही दोस्तों आपका इस बार भी पूछा जाएगा। तो प्यारे बच्चों बस पेपर में छप चुका है, ये आप सब मान लीजिए, ठीक है, क्योंकि प्यारे बच्चों यही क्वेश्चन सब आते हैं आपके पेपर में। आइए अब दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है बस वही आपको बताएंगे, इतना ही कर लेंगे, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। चलो प्यारे बच्चों, अलंकार टॉपिक जो कि दोस्तों आप सबका बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों टॉपिक होता है, ये दोस्तों आप सबके हिंदी व्याकरण का है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें सबसे पहले दोस्तों आप सबको हम बताएंगे उपमा अलंकार की बात करेंगे। यहाँ दोस्तों जैसे कि हम आपको यहाँ बताएंगे, इसका उदाहरण भी आपको बताएंगे, साथ ही साथ दोस्तों स्पष्टीकरण भी इसका दोस्तों हम आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाएंगे, ठीक है, जो दोस्तों वाक्य प्रयोग करके अच्छे से आप सबको बताएंगे। देखिए प्यारे बच्चों, सबसे पहला यहाँ पे है उपमा अलंकार। उपमा अलंकार की बात करें प्यारे बच्चों, जहां किसी वस्तु या व्यक्ति की किसी अन्य व्यक्ति या वस्तु के से समान गुणधर्म, यानी हम किसी दोस्तों दो वस्तुओं की तुलना करें, किस आधार पे करें, उसका गुण देखें दोनों वस्तुओं का, उसका स्वरूप यानी उसका दोस्तों आकार हम देखें, ठीक है, उसके आधार पर यदि हम तुलना करें तो या दोस्तों समानता बताई जाए उन सब के बारे में कि हाँ इन दोनों में क्या समानताएं हैं, तो प्यारे बच्चे वही क्या होता है, उपमा अलंकार होता है। I hope आप सब समझ पाए होंगे। आइए हम आपका दोस्तों एक दो उदाहरण बताते हैं। देखिएगा दो उदाहरण, राधा के चरण गुलाब के समान क्या हैं, कोमल हैं। अब प्यारे बच्चों अब यहां देखिएगा सेकंड भी है, हरि कोमल कमल से, हरिपद कोमल कमल से, यानी हरि मतलब दोस्तों भगवान विष्णु की बात किया जा रहा है, यानी भगवान की दोस्तों जो पद मतलब कि दोस्तों यहाँ पे कोमल हरिपद, पद मतलब दोस्तों पैर की बात किया जाता है ना, हर पद जो भगवान की दोस्तों पैर है वो दोस्तों कोमल है, किसके समान, कमल की तरह, कमल के फूल की तरह दोस्तों क्या है, कोमल है। ये दोस्तों क्या किया जा रहा है, यहाँ उपमा दिया जा रहा है, यानी दोस्तों आप सबका एक दूसरे से कंपेयर, यानी जो भगवान कृष्ण विष्णु भगवान है दोस्तों, उनका दोस्तों जो पैर है दोस्तों वो फूल के दोस्तों कोमलता, कमल के फूल की कोमलता से क्या किया जा रहा है, बिल्कुल दोस्तों तुलना किया जा रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों उपमा हो जाएगा, ठीक है। अब हम दोस्तों इसका स्पष्टीकरण दोस्तों आप सब थोड़ा देख लीजिएगा उपमेय। अब दोस्तों जिससे कि जिसकी समानता बताई जाती है वही दोस्तों क्या होता है, उपमेय होता है। जैसे कि पहले वाले में दोस्तों राधा क्या हुआ, उपमेय हो गया। अब उपमान की बात करें, पूछ लेता है कि उपमेय है कि उपमान है, कौन उपमेय है कौन उपमान है, हमेशा पूछता है। अब जैसे दोस्तों राधा के चरण गुलाब के समान कोमल हैं, तो प्यारे बच्चों उसमें उपमेय, उपमेय क्या होगा दोस्तों, तो आप कहेंगे कि राधा होगा, ठीक है। और दोस्तों उपमान की बात करें तो जिस, जिससे तुलना की जाती है, यानी जैसे कि यहाँ पे कमल का दोस्तों यहाँ पे दोस्तों गुलाब, गुलाब के फूल से दोस्तों तुलना किया गया था, तो प्यारे बच्चों अब यहाँ पे जो गुलाब है दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका उपमान हो जाएगा। उपमेय दोस्तों राधा का दोस्तों किया गया था, तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, राधा हो जाएगा। तो I hope दोस्तों आप समझ पाए होंगे।
आइए यहाँ पे एक दो और देख लेते हैं। यहाँ दोस्तों वाचक शब्द जैसे पूछ लेता है, वाचक शब्द भी पूछ लेता है, तो वाचक वाचक शब्द दोस्तों समानता को व्यक्त करने वाला शब्द होता है, ठीक है, वही वाचक शब्द। अब हम बात करेंगे कि वाचक शब्द क्या होगा दोस्तों, तो दोस्तों क्या होगा, तो आप सब यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से देख सकते हैं जो एग्जाम्पल था। अब यहाँ दोस्तों क्या कर रहा है, यहाँ दोस्तों कह रहा है समान कोमल की बात कर रहा है, तो दोस्तों ये सब क्या हो जाएंगे, आपके वाचक शब्द ही कहलाएंगे। देखिए प्यारे बच्चों, जैसे साधारण धर्म क्या होता है, जो गुण उपमेय और उपमान में समान रूप से रहता है वही दोस्तों क्या होता है, समान गुण धर्म होता है, ठीक है, जो दोनों में रहता है। जैसे कि कोमलता था, कोमल दोस्तों दोनों था, गुलाब का फूल भी था और राधा का दोस्तों क्या था, राधा भी क्या थी, कोमल थी। इस तरह से दोस्तों क्या था पूरा दोस्तों, मतलब कि ये समझिए आप सब दोस्तों एक एक बातें कि साधारण धर्म की बात करें तो आप सब दोस्तों बस समझिए कि उसमें दोस्तों जो दोस्तों क्या किया जाए, उपमेय और उपमान में दोस्तों स्वरूप को क्या कहते हैं, आ, समान स्वरूप से रहता है, यानी दोस्तों जो दोनों में रहता है, तो कोमलता ही तो है जो दोनों में रहता है, तो वही दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, साधारण गुणधर्म, ठीक है, साधारण धर्म सॉरी। अब प्यारे बच्चों हम दूसरा बात करेंगे सेकंड नंबर रूपक अलंकार। रूपक अलंकार देखिएगा, जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित, जिसे दोस्तों अभेद कहेंगे, आरोप किया जाए, वहां दोस्तों क्या होता है, रूपक अलंकार होता है। उदाहरण देखिएगा, चरण चरण कमल बंदव हरिराई। अब दूसरा देखिएगा, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, राम की जैसा रतन, मतलब समझ रहे हो। और दोस्तों चरण कमल बंदव हरिराई, यानी चरण कमल बंदव हरिराई, ये दोस्तों है। उसके बाद मैया मैं तो चंद खिलौना लहौं, यानी एक दोस्तों चंद का अर्थ आता है चांद की बात किया जा रहा है कि चंद्रमा की जैसा खिलौना चाहिए। एक ये भी हो दोस्तों कि थोड़ा, चंद मतलब थोड़ा, तो दोस्तों यहाँ क्या हो जाएगा, रूपक हो जाएगा। ये आप सब समझेंगे, बहुत ही दोस्तों महत्वपूर्ण है, इसे जरूर तैयार कर लेना, सारे महत्वपूर्ण है, आप सब समझ सकते हो। उत्प्रेक्षा अलंकार दोस्तों देखिएगा, इससे बाहर दोस्तों अभी तक कोई क्वेश्चन कभी नहीं पूछा गया है। देखिए जहां उपमेय में उपमान, उपमान जा, जाए, ठीक है, जहां उपमेय में उपमान जाए वहां उत्प्रेक्षक अलंकार की संभावना होती है। बस इतना ही तैयार कर लेना प्यारे बच्चों, आप सबका इतने में ही सारे काम बन जाएंगे, ठीक है, अभी तक जितना बताया। बाकी दोस्तों एक और यमक अलंकार है, इसको आप सब देख सकते हो। इसका दोस्तों पीडीएफ जैसा कि हम आपको दोस्तों हमेशा प्रोवाइड करते हैं आपके अपने टेलीग्राम Examरोड पे, फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों, आप सब डाउनलोड करके पढ़ते हैं। तो वहाँ पे दोस्तों अभी ज्वाइन ना किया हो तो जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका पीडीएफ वहाँ पे हम अभी डाल देते हैं, ठीक है। तो आपसे दोस्तों इसको अच्छे से तैयार कर लेना। बाकी दोस्तों ये आपके तीन इंपॉर्टेंट थे दोस्तों जो मैंने शुरू में बताया, उपमा अलंकार और दोस्तों आप सबका यहाँ पे देखिएगा रूपक अलंकार और उत्प्रेक्षा अलंकार, बहुत इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, इसको जरूर तैयार कर लेना, ठीक है। चलो प्यारे बच्चों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक सभी बच्चों को दिल की गहराइयों से प्रेमपूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे बच्चों। आप सब इसी तरह निरंतर बिल्कुल आप सब पढ़ते रहिए, एक एक दोस्तों क्वेश्चन को तैयार करते रहिए। बोर्ड एग्जाम में हमें दोस्तों पूरा भरोसा है कि आप सब बेहतर से बेहतर करके आएंगे। चलो प्यारे बच्चों, जय हिंद, जय भारत।